हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पिछले वीडियो का जो तीसरा टॉपिक था, जो है लेवल्स ऑफ organisation, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। लेवल्स या ग्रेड्स ऑफ organisation या इन्हें कहते हैं संगठन के स्तर। Organisation is the arrangement of smaller components और any structure into larger ones and so on in hierarchy. यानी organisation या संगठन का मतलब है कि ये छोटे जो कंपोनेंट्स है उनका अरेंजमेंट होता है। छोटे कंपोनेंट्स या छोटी जो स्ट्रक्चर होती है या संरचनाएँ होती है उनका अरेंजमेंट होता है बड़ी संरचनाओं के निर्माण के लिए, और वर्गीकी में ये धीरे धीरे बढ़ता जाता है। जैसे एक सेल है, ये स्मॉलर कंपोनेंट होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म का। अब ये सेल जो है वो मिलके जो है वो टिश्यूज़ का फॉर्मेशन करती है, और ये टिश्यूज़ जो है वो आगे जाके ऑर्गन्स का निर्माण करते हैं। यानी इनमें छोटी जो संरचनाएँ हैं धीरे धीरे टेक्सोनॉमी के अंदर देखते हैं, जैसे लोअर मेटाजोन से लेकर हायर मेटाजोन जोन तक जाते हैं तो ये धीरे धीरे बड़ी संरचनाओं का निर्माण करते जाते हैं। तो ऑर्गन्स के बाद में इसमें ऑर्गन सिस्टम जो है वो भी आ जाता है। तो ये बड़ी संरचनाओं का निर्माण कर सकते हैं। In the animal kingdom protozoans exhibit protoplasmic grade of organisation. यानी प्रोटोजोआ जो है उनमें केवल प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑफ organisation होता है, संगठन का स्तर इसमें प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड है, क्योंकि इसमें सेल एक ही होती है और इसका जो साइटोप्लाज्म है, इस पूरे साइटोप्लाज्म में सेल ऑर्गेनल्स होते हैं और अलग-अलग इसके भाग होते हैं जो कि अलग-अलग कार्य करने के लिए सक्षम होते हैं। तो इसका जो स्तर है वो प्रोटोप्लाज्मिक लेवल का होता है। Metazoans exhibit higher levels of organisation. जो मेटाजोन्स हैं उनमें अधिकांश जो है वो उच्च प्रकार का जो है वो संगठन का स्तर होता है, जैसे सेलुलर ग्रेड ऑफ organisation, कोशिकीय स्तर, दूसरा आता है टिश्यू ग्रेड या ऊतक स्तर, तीसरा आता है ऑर्गन ग्रेड या अंग स्तर, चौथा आता है ऑर्गन सिस्टम ग्रेड यानी अंग तंत्र जो है वो इसका संगठन का स्तर। तो ये चारों प्रकार के जो ऑर्गन जितने भी ग्रेड हैं ये सभी मेटाजोन्स के अंदर आते हैं। और जैसे जैसे वर्गीकी में नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं, यानी लोअर मेटाजोन से हायर मेटाजोन की ओर जाएंगे, तो इनमें ये सेलुलर ग्रेड से लेकर ऑर्गन ग्रेड तक हमें मिलेंगे।
पहला जो संगठन का स्तर आता है वो है एसेल्यूलर या प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑफ organisation. तो unicellular organisms like protozoans exhibit protoplasmic grade of organisation, यानी प्रोटोजोन्स के अंदर ये प्रोटोप्लाज्मिक या कोशिका द्रव्य जो स्तर होता है, इस प्रकार का संगठन का स्तर होगा। All the functions are confined within the boundaries of a single cell. इसके जितने भी कार्य होते हैं वो सभी एक ही कोशिका के बाउंड्री के अंदर होते हैं, यानी इनमें कोई दूसरा, दूसरी कोशिका जो है वो भाग नहीं लेती। With the cell, within the cell protoplasm is differentiated into organelles capable of performing specialized functions. इसमें सेल के अंदर जो प्रोटोप्लाज्म है वो विभेदित होता है, यानी किसमें विभेदित होगा? ऑर्गेनल्स में या अंगकों में, और ये अंगक जो है वो सक्षम होते हैं कुछ विशेष कार्यों को करने के लिए। Division of labour is seen among the cell organelles. इनमें जो कार्य विभाजन है, डिवीजन ऑफ लेबर यानी कार्य विभाजन, इनमें सेल ऑर्गेनल्स में पाया जाता है, यानी इनमें जितने भी कोशिकांग होते हैं यूनिसेल्युलर या प्रोटोजोआ में, इनमें सभी का अलग-अलग कार्य होता है। जितने भी सेल ऑर्गेनल होगा उसमें सभी अलग-अलग कार्य करेंगे, तो इनमें डिवीजन ऑफ लेबर जो है वो पाया जाता है। दूसरा जो है वो आता है सेलुलर ग्रेड ऑफ organisation, या इसे कहते हैं कोशिकीय स्तर का संगठन स्तर। Cellular grade of organisation is the lowest level at organisation in the metazoans, यानी मेटाजोन्स में ये सबसे निम्न प्रकार का संगठन का स्तर है, क्योंकि मेटाजोन जो है वो सेलुलर ग्रेड से ही शुरू होते हैं। It is exhibited in the sponge, यानी ये पोरीफेरा के अंदर जो स्पंज आते हैं ये उनके अंदर जो है वो पाया जाता है। Individual cells differentiate during development to perform special functions. इनमें जो कोशिकाएँ होती है वो विभेदित हो जाती है परिवर्धन के दौरान, और वे कोशिकाएँ परिवर्तित होकर क्या करती है कि कुछ विशेष कार्यों को करने के लिए जो है वो डिफ्रेंशिएटेड हो जाएगी। Hence division of labour is seen among the cells, और इसमें जो है वो कार्य विभाजन की क्षमता जो है वो पाई जाती है कोशिकाओं के मध्य, यानी जो अलग-अलग कोशिकाएँ हैं वो अलग-अलग कार्यों को कर सकती है। इस कोशिका का कार्य अलग होगा, इसका अलग होगा और इसका अलग होगा, यानी जितनी भी कोशिकाएँ हैं उनमें कार्य का विभाजन पाया जाता है। Nerve cells and sensory cells are absent. इनमें तंत्रिका कोशिकाएँ और जो संवेदी कोशिकाएँ होती है वो मोस्टली जो है वो एब्सेंट होती है। Hence different types of cells are functionally isolated. इनमें जो विभिन्न प्रकार की कोशिकाएँ हैं वो इनमें अलग होती हैं। ट्रू टिश्यूज़ आर एब्सेंट. इनमें जो ऊतक जो है वो मोस्टली एब्सेंट ही होते हैं और इनमें यानी कि कोशिकाएँ मिलकर जो है ग्रुप बनाकर एक टिश्यू का फॉर्मेशन नहीं कर सकती है। Cells are not strongly associated to perform specific collective function. इसमें जो कोशिकाएँ हैं वो अधिकांश ऐसा नहीं है इनमें कि कोशिकाएँ एक समूह बना के किसी एक कार्य को करने के लिए जो है वो बाधित हो, यानी ये कोशिकाएँ इस प्रकार से कार्य नहीं कर सकती ग्रुप में मिलकर। अगर ग्रुप में मिलकर कार्य करती है तो वो टिश्यू ग्रेड का organisation हो जाता है। इसके बाद जो तीसरा आता है organisation वो है टिश्यू ग्रेड का organisation, यानी ऊतक स्तर का संगठन। अब इसमें जो है इसे कह सकते हैं डिप्लोब्लास्टिक organisation या द्विजन स्तरीय जो संगठन का स्तर होता है। निडेरियंस यानी सिलेंट्रेट्स, तो सिलेंट्रेट्स जो फाइलम है इसी का दूसरा नाम है cnidarians. Cnidarians exhibit tissue grade of organisation. Cnidarians या सिलेंट्रेट्स में ऊतक स्तर का संगठन होता है। Nerve cells and sensory cells are present. इनमें तंत्रिका कोशिकाएँ व संवेदी कोशिकाएँ उपस्थित होती है। The cells that are performing similar functions are highly coordinated. अब इनमें जो कोशिकाएँ हैं जो एक समान कार्य करती है, ये आपस में बहुत ही ज़्यादा समन्वित रूप से कार्य करेगी। तो जितनी भी कोशिकाएँ हैं ये एक कार्य को करने के लिए आपस में कोऑर्डिनेटेड होती है। And are aggregated into tissues, और ये क्या करती है कि मिलकर ऊतक का निर्माण कर सकती है। The functioning of different tissues is also coordinated. इनमें जो अलग-अलग ऊतक होते हैं उनके कार्यों में भी समन्वयता या कोऑर्डिनेशन पाया जाता है। The tissues are not assembled into organs, लेकिन इनमें जितने भी टिश्यू या ऊतक होते हैं ये आपस में मिलकर ऑर्गन्स नहीं बनाते हैं। Embryonic endoderm sorry ectoderm gives rise to the epidermis. इनमें जो एम्ब्रियोनिक एक्टोडर्म होती है या भ्रूणीय बाह्य स्तर जो होता है वो इसमें एपिडर्मिस बनाती है। The outer layer of the body wall, जो कि देह भित्ति की जो है वो बाहरी सतह होती है, बाहरी स्तर होता है। एंडोडर्म जो है gives rise to the gastrodermis, the inner layer of the body wall that lines the gut. इसमें जो एंडोडर्म है उसके द्वारा गैस्ट्रोडर्मिस बनती है और गैस्ट्रोडर्मिस जो है वो इनर लेयर होती है और बॉडी वॉल के अंदर की ओर, और जो गट या जो इसकी आंत्र होती है उसके चारों ओर होती है।
Between the epidermis the gastrodermis and non cellular layer called mesoglea is present. अब इसमें एपिडर्मिस और गैस्ट्रोडर्मिस के बीच में एक नॉन सेल्यूलर यानी अकोशिकीय परत जो है वो पाई जाती है, जिसका नाम होता है मीजोग्लिया। चौथा जो संगठन का स्तर आता है वो है अपने ऑर्गन ग्रेड या अंग स्तर जो होता है। Those animals come under this category in which tissues have formed organs but organs do not form any system together. यानी इसमें वे जंतु आते हैं जो जिसमें टिश्यूज या ऊतक जो है वो मिलकर अंगों का निर्माण तो करते हैं, लेकिन वे अंग मिलकर आपस में कोई तंत्र का निर्माण नहीं करते हैं। In such situation due to the main base of body being an organ, this type of physical organisation is called the organ level. तो इस स्थिति में जो शरीर का जो मुख्य आधार है वो ऑर्गन या अंग ही होता है, और इसी प्रकार इसका जो शारीरिक संगठन है वो ऑर्गन लेवल का कहलाता है या अंग स्तर का कहलाता है। इसके उदाहरण में जो फाइलम प्लेटीहेलमिन्थ्स है, जो चपटे कृमि है, वो उन सब में अंग तंत्र स्तर का, अंग स्तर का जो है वो संगठन स्तर होता है। पांचवा जो आता है प्रकार वो है ऑर्गन सिस्टम का, यानी अंग तंत्र स्तर का लेवल्स ऑफ organisation. और ये जो होते हैं वो मोस्टली ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स के अंदर ही पाए जाते हैं। तो triploblastic animals exhibit organ system grade of organisation. जो तीन जन स्तरीय या त्रिजन स्तरीय जंतु होते हैं उनमें ऑर्गन सिस्टम या अंग तंत्र जो है वो स्तर का संगठन पाया जाता है। All the tissues are derived from three germ layers. जितने भी ऊतक होते हैं वो सभी तीन प्रकार की जनन स्तरों से बने होते हैं, जैसे एन आउटर एक्टोडर्म यानी इसमें बाहरी एक्टोडर्म होती है, द मिडल मीजोडर्म मध्य में मीजोडर्म, और इनर जो है वो एंडोडर्म होती है। The tissues assembled into larger functional units called organs. जो टिश्यूज है वो असेंबल होके बड़ी फंक्शनल यूनिट या बड़ी कार्य की इकाइयों में बंट जाते हैं, जिसे हम ऑर्गन्स कहते हैं। Organs are usually composed of more than one kind of tissue and have a more specialized function than tissue. तो अंग जो होते हैं वो मुख्यतया एक से अधिक प्रकार के टिश्यूज या ऊतकों से बने होते हैं और जो है उनसे ज़्यादा विशेष कार्य जो है वो करने में सक्षम होते हैं, यानी टिश्यूज से ज़्यादा एडवांस जो है वो ऑर्गन्स होते हैं।
अगला पॉइंट आता है organs working together to perform one or more specific function constitute an organ system. Organs जो होते हैं यानी अंग जो होते हैं वो एक साथ कार्य करके एक और अधिक विशेष जो है वो तंत्र जो है वो बना सकते हैं, जिसे अपन अंग तंत्र कहते हैं या ऑर्गन सिस्टम कहते हैं। Organ system are associated with the basic body functions. और ऑर्गन सिस्टम यानी अंग तंत्र जो है वो मुख्यतया बेसिक जो बॉडी फंक्शन या देह के कार्य होते हैं उनसे ये जुड़े होते हैं। Various kinds of organ systems are observed in triploblastic metazoans. तो जो त्रिजन स्तरीय मेटाजोन्स है उनमें अनेक प्रकार के जो है वो अंग तंत्र पाए जाते हैं, जैसे इंटीगुमेंट्री सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, इस प्रकार के और दूसरे सिस्टम्स या तंत्र भी पाए जाते हैं। Highly specialised sensory cells are present. इसमें बहुत ही ज़्यादा विशेष जो संवेदी कोशिकाएँ होती है वो प्रेजेंट रहती है। Endocrine system and another integrative system is present in higher triploblastic animals. इनमें एक एंडोक्राइन सिस्टम भी होता है जो कि दूसरे सभी सिस्टम्स को कार्य करने के लिए जो है वो आवश्यक होता है, उन सबको ये कोऑर्डिनेट भी करता है। तो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स के अंदर हायर ट्रिप्लोब्लास्ट में ये पाया जाता है। Thank you so much. और अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे basis of classification of non chordate.